Hey everyone, UPSTUDY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त कन्हैया और आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान की कला और संस्कृति का जो टॉपिक है, राजस्थान की लोक गायन शैलियाँ जो है और राजघराने, उनके बारे में हम बात करेंगे। पिछली क्लास में राजस्थान के लोक गीतों के बारे में, हम जो लोकगीत हैं उनके बारे में पिछली क्लास में हमने डिस्कस किया था। आज हम डिस्कस करने वाले हैं लोक गायन शैलियाँ, कौन कौन सी शैलियाँ, राग कौन से हैं और कैसे कैसे जो लोकगीत गाए जाते हैं उनके बारे में हम बात करने वाले हैं इस क्लास में। स्टार्ट करते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं लोक गायन शैली क्या है। लोक गायन शैली एक प्रकार की राग है। किसी भी लोकगीत को गाने की एक राग होती है जो लोक गायन शैली होती है। ये चार प्रकार की, राजस्थान में चार प्रकार की शैलियां हैं। मांड, सेकंड है लंगा, फोर्थ है मांगणियार और सॉरी थर्ड फोर्थ है ताल बंदी। ये शैलियां हैं, ध्यान रखिएगा। जो लोकगीत गाते हैं उनकी ये शैलियां हैं मांड, लंगा, मांगणियार और ताल बंदी। ये चार शैलियां हैं, इनके बारे में हम बात करेंगे प्रॉपर तरीके से। पहली शैली मांड के बारे में बात करते हैं, ठीक है, मांड गायकी, ठीक है। मांड गायकी में कौन कौन से कलाकार है और कहाँ ये राग कहाँ गाई जाती है, ये कौन सी है राग, कौन सी है, मांड राग है, ध्यान रखिएगा मांड राग है। नाम से क्लियर होता है मांड गायकी से। मांड राग में ये जो लोकगीत है वो गाए जाते हैं। ये कहाँ प्रचलित है, जैसलमेर में प्रचलित है, ठीक है, ध्यान रखिएगा जैसलमेर में प्रचलित है मांड गायकी। जो मांड राग है जैसलमेर प्रचलित है। इसके बारे में पिछली क्लास में हमने देखा केसरिया बालम, केसरिया जो बालम लोक है, ठीक है, लोकगीत है, वो कौन सी राग में गाया जाता है, मांड राग में गाया जाता है। किसके द्वारा गाया जाता है ये आपको पता है, मांगी बाई, सर्वप्रथम मांगी बाई और अल्लाह जिलाही, ठीक है, अल्लाह जिलाही और जो मांगी बाई है इसके द्वारा गाया था। बहुत मात्रा में, बहुत ज़्यादा अल्लाह जिलाही बाई के द्वारा और मांगी बाई सर्वप्रथम किसके द्वारा गाया गया था? अल्लाह जो मांगी बाई है उनके द्वारा गाया गया था। इनके बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट, इनके बारे में क्वेश्चन बनता है तो लास्ट में बात करेंगे इनके बारे में। इसके अलावा हम बात करते हैं कौन कौन से मांड है, ठीक है, मांड कौन से हैं, जो राग मांड है वो कौन कौन से मांड है उसके बारे में हम बात करते हैं आगे थोड़ा। इसी का मांग मांड गायकी है, इसी का पार्ट है, ठीक है। इस मांड गायकी कहाँ कौन गाता है? ये मांड राग जो लंगा जाति है द्वारा गाया जाता है, ठीक है। और कौन सा वाद्य यंत्र यूज लिया जाता है? सारंगी, ठीक है, सारंगी वाद्य यंत्र के साथ ये गाया जाता है, ठीक है। और बात करते हैं जैसलमेरी मांड, बीकानेरी मांड, जोधपुरी मांड, ठीक है, जयपुरी मांड, जो मांड प्रसिद्ध है। जितने मांड है जो जैसलमेर मांड, बीकानेरी मांड, जोधपुरी मांड और जयपुरी मांड प्रसिद्ध है, ठीक है। इनमें मांड के बारे में मैंने बता दिया। और जो इम्पोर्टेंट बनता है मांगी बाई, अल्लाह जिलाही बाई और इनके द्वारा जो गीत गाया गया था केसरिया बालम, वो कौन से मांड? राग मांड में गाया गया था। इसके अलावा और प्रसिद्ध है गौरी देवी, ठीक है, गौरी देवी, जमीला बानो, ठीक है। इसके अलावा बानो बेगम आदि जो राग मांड है, जो जो मांड है, ठीक है, मांड गायकी हैं, कौन कौन सी हैं? मांड की गायकियां हैं जो मांड राग में गीत, जो लोकगीत गाती थी, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं सेकंड लंगा गायकी, ठीक है। ये लंगा जाति ही है वो ये गीत गाती हैं इस राग में, लंगा राग में लंगा जाति की गाई जाती है, लंगा जाति है वो इस राग में गाती है। ये कहाँ की है? बीकानेर, बाड़मेर, जोधपुर और जैसलमेर, ठीक है। इस क्षेत्र इस क्षेत्र में ये गाया जाता है। ध्यान रखिएगा, इसी क्षेत्र में गाया जाता है। लंगा जाति के मुख्य वाद्य यंत्र कौन से? अब जो लंगा जाति है उसके वाद्य यंत्र कौन कौन से हैं? सारंगी, ठीक है, सारंगी और कायमच्चा है, ठीक है, सारंगी और कायमच्चा इसके वाद्य यंत्र हैं। इस जो लंगा गायकी के कलाकार कौन कौन से हैं उसके बारे में फूसे खां, करीमना, मेहरदीन और अलादीन इसके मुख्य कलाकार हैं। जो लंका राग है, लंगा गायकी के मुख्य कलाकार फूसे का, करीमना, ठीक है, और इसके अलावा मेहरदीन, अलादीन ये मुख्य कलाकार हैं। आगे बात कर लेते हैं नेक्स्ट जो शैली है, लोक गायन शैली है, थर्ड मांगणियार गायकी, ठीक है, कौन सी जाति गाती है ये? मांगणियार जाति के द्वारा गाया जाता है। मांगणियार जो जाति है उसके द्वारा गाया जाता है इस राग में, मांगणियार राग में। ये कहाँ प्रचलित है ध्यान रखिएगा, कहाँ? बाड़मेर, इसके अलावा जैसलमेर और इसके अलावा जोधपुर। इसी क्षेत्र में मांगणियार गायकी, जो मांगणियार जाति है वो इस क्षेत्र की मांगणियार जाति है वो इस राग में, जो मांगणियार राग है इसमें गाती है। जो लंगा जाति है, सॉरी मांगणिया राग में गाती है, सॉरी। इसमें छह राग है और छह रागनियां हैं, ध्यान रखिएगा। मांगणियार में छह राग है और छत्तीस रागिनियां हैं, ध्यान रखिएगा कितनी है, छह राग और छत्तीस रागिनियां हैं। आगे बात कर लेते हैं इसके अलावा कौन कौन से जो वाद्य यंत्र है उसके साथ गाया जाता है। कामेचा और खड़ताल है। इस वाद्य यंत्र के साथ मांगणियार जो राग है उसमें इन वाद्य यंत्रों का उपयोग लिया जाता है, उसके साथ गाया जाता है। इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट है गायक कलाकार कौन है, मांगणियार गायक कलाकार कौन है, जो मांगणियार का सद्दी खां मांगणियार, साकर खां मांगणियार, रमजान खां, रुकमा देवी, ठीक है, और इसके अलावा अकला देवी जो है मुख्य कलाकार हैं मांगणियार गायकी के, मांगणियार राग है उसके मुख्य कलाकार हैं। इसके अलावा हम बात करेंगे इसके बारे इम्पोर्ट सदीक खां, ध्यान रखिए सदीक खां कौन थे? मांगणी, सदीक खां मांगणियार को खरताल का जादूगर कहा जाता है, ध्यान रखिएगा खरताल का जादूगर कहा जाता है, ध्यान रखिएगा खरताल का जादूगर कहा जाता है सद्दीक खां को, ध्यान रखिएगा खरताल का जादूगर किसे कहा जाता है। और वही बात करते हैं साकर खां जो मांगणियार हैं, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा क्वेश्चन क्या बनता है, प्रसिद्ध कामाचा वादक हैं ये, जो कामाचा है, ठीक है, कामाचा है उसके वादक हैं। इनके बारे में लास्ट में और मैं क्लियर कर दूंगा तो आपको ये अच्छी तरह ये याद हो जाएंगे, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं अपन जो नेक्स्ट जो फोर्थ नंबर लास्ट है शैली, उसके बारे में बात कर लेते हैं। कौन सी शैली है? तालबंदी, तालबंदी गायकी, ठीक है। इसके बारे में बात करते हैं कहाँ इस तालबंदी में किस प्रकार कहाँ राग में कहाँ कहाँ गाया जाता है, कौन सा जगह। राजस्थान का जो पूर्वी क्षेत्र है, ठीक है, पूर्वी क्षेत्रों में जो भरतपुर है, ठीक है, धौलपुर है, करौली, सवाई माधोपुर, यहाँ पे ये प्रचलित है, ध्यान रखिएगा। जो पूर्वी क्षेत्र भरतपुर, धौलपुर, करौली और सवाई माधोपुर में तालबंदी गायकी प्रसिद्ध है, ठीक है। अब बात करते हैं राजघराने, ठीक है, जो संगीत के घराने हैं कौन-कौन से हैं और उनके संस्थापक कौन है। अब बात कर लेते हैं कौन-कौन है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो याद रख लीजिएगा, ठीक है। संगीत घराना, ठीक है, और यहाँ संस्थापक, अब संस्थापक कौन है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। जयपुर घराना है, इसके संस्थापक कौन है? मनरंग खां, या भूपल, भूपल खां या भूपत खां, ठीक है। जयपुर जो संगीत घराना है उसके संस्थापक मनरंग खां व भूपत खां है, ठीक है। याद रखिएगा जयपुर जो संगीत घराना है उसके संस्थापक कौन है? मनरंग खां वो भूपत खां है। और जी जयपुर का बीनकार घराना, जो जयपुर का बीनकार घराना है, जो जयपुर का बीनकार घराना है उसके संस्थापक कौन है? रजब अली बीनकार, ठीक है। ध्यान रखिएगा बीनकार रजब अली बीनकार संस्थापक हैं। अतरौली घराना, जो अतरौली घराना है उसके संस्थापक कौन है? साहब खां। ध्यान रखिएगा साहब खां है जो इसके संस्थापक हैं। इस घराने में मानतोल खां रुलाने वाले फकीर हैं, ठीक है। इस घराने के मालतोल खां है जो रुलाने वाले फकीर के रूप में प्रसिद्ध है। ध्यान रखिएगा जो साहब खां है इस घराने के, जो अतरौल खां के घराने के जो कौन है, जो मनतोल खां है रुलाने वाले फकीर के नाम से प्रसिद्ध है। ध्यान रखिएगा जो अतरौली खां है, अतरौली राज संगीत घराना है, वहाँ के मानतोल खां हैं उनको रुलाने वाले फकीर के नाम से प्रसिद्ध है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं जो नेक्स्ट घराना है संगीत, अलादिया घराना। अलादिया घराना है, ठीक है। अलादिया घराना है उसमें अलादिया खां, ठीक है। अलादिया घराना अलादिया खां से ही पड़ा है। ध्यान रखिएगा जो अलादिया खां है उसके नाम से पड़ा है, तो इसके संस्थापक अलादिया खां ही है, ठीक है। इसके वाला किशोरी अमनोदकर प्रसिद्ध गायिका थी। जो अलादिया संगीत घराना है उसकी प्रसिद्ध गायिकी कौन थी? तो ध्यान रखिएगा इसके बारे में अमनोदकर, ठीक है। अमनोदकर जो प्रसिद्ध गायिकी थी, जो किशोरी थी, लड़की जो महिला या लड़की गायिका कौन थी? तो यहाँ पे अलादिया संगीत घराने की प्रसिद्ध गायिका कौन थी? तो गायिका थी अमनोदकर, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं सेनिया। सेनिया के बाद बात करें, सेनिया जो इसके कौन है? सूरत सेन है। ध्यान रखिएगा, सेनिया, सेनिया जो घराना है उसके संस्थापक कौन है? सूरत सेन है। आगे बात करते हैं मेवाती घराना, ठीक है, मेवाती घराने के बाद उस्ताद, उस्ताद घंगे नजीर खां, ठीक है, नजीर खां है। ध्यान रखिएगा, मेवाती घराना उसके उस्ताद घंगेर नजीर खां इसके कौन थे? संस्थापक थे। आगे बात कर लेते हैं अपन रंगीला घराना, ठीक है, रंगीला घराना के संस्थापक कौन थे? रमजान, रमजान खां मियाँ रंगीले, ठीक है, रमजान खां मियाँ रंगीले हैं। आगे बात कर लेते हैं डागर, डागर घराना है, वहाँ के संस्थापक कौन थे? डागर संगीत घराने के संस्थापक कौन थे? बहराम खां, ठीक है, बहराम खां डागर, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बात कर लेते हैं दिल्ली घराना। दिल्ली घराना का संस्थापक कौन थे? सदारंग या नियामत खां, ठीक है, दिल्ली घराने के संस्थापक कौन थे? सदारंग या नियत खां, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं किराना घराना है, उसके संस्थापक कौन थे? तो बंदे अली, अली खां, बंदे अली खां है वो संस्थापक थे। आगे बात कर लेते हैं आगरा जो घराना है, आगरा घराने के हाजी सुजान खां थे, ठीक है, हाजी सुजान खां थे, वो आगरा घराने के संस्थापक थे। आगे बात कर लेते हैं कथक घराना। कथक घराना इसके संस्थापक कौन थे? भानुजी इसके संस्थापक थे। आगे बात कर लेते हैं कुछ और जातियां हैं, उसके संगीत कौन-कौन से हैं? कलावंत, कान गुजरी, ठीक है, तेजू, मीरासी, रावल, कव्वाल, डांडी, भवाई, राणा, लंगा, ठीक है, आदि और संगीत कलावंत जातियां हैं जो, ठीक है, कलावंत जाति है जो गीत गाती है, एक तरीके से गायक हैं। अब बात कर लेते हैं इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्या बनते हैं, आपको इतना थोड़ा याद रखना है और काफ़ी जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है वो बात कर लेते हैं, ठीक है। सद्दीक खां, ठीक है, सद्दीक खां को लेकर क्वेश्चन आ सकता है। सद्दीक खां मांगणियार, ठीक है, संगी सद्दीक खां मांगणियार को खरताल का जादूगर कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, खरताल का जादूगर किसे कहते हैं? सद्दीक खां मांगणियार को बोलते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं साकर खां मांगणियार, इसके बारे में बात करें। साकर मांगणियार जो प्रसिद्ध कामचा वादक हैं, कामचा के प्रसिद्ध वादक कौन है? तो ध्यान रखिएगा साखर खां मांगणियार वादक हैं, ठीक है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है इनके बारे में। आगे बात कर लेते हैं रुकमा देवी, ठीक है, रुकमा देवी भी मांगणियार जो गायकी है, मांगणियार जो राग है उसी की गायकी है। तो यहाँ पे बात करते हैं ये थार की लता, ध्यान रखिएगा, थार की लता किसे बोलते हैं? रुकमा देवी को थार की लता बोलते हैं। अगर ये क्वेश्चन आए थार की लता किसे बोलते हैं, ऑप्शन में अगर रुकमा देवी आता है तो इसका राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं और मांड राग के बारे में। मांड राग में केसरिया बालम, अभी मैंने बताया था केसरिया बालम, अल्लाह जिलाही बाई, ठीक है, अल्लाह जिलाही बाई के बारे में जो केसरिया बालम सर्वाधिक गाए जाने वाली गायिका कौन है? तो अल्लाह जिलाही बाई, ठीक है, अल्लाह जिलाही बाई। इसके अलावा मांगी बाई ने सर्वप्रथम केसरिया बालम है वो लोकगीत गाया था, ठीक है, जो लोकगीत है केसरिया किसने गाया था? मांगी बाई ने, और सर्वाधिक बार अल्लाह जिलाही बाई ने गाया था। अल्लाह जिलाही बारे की बात करते हैं, 1902 में इनका जन्म हुआ था। कहाँ हुआ था? बीकानेर में, ठीक है।
बीकानेर में इनका जन्म हुआ था 1902 में। उसके लिए मांड गायकी हैं, ठीक है, मांड गायकी आपको पता है, अभी मैंने बता दिया था आपको मांड गायकियां हैं। मांड राग में गीत गाए थे, कौन सा? केसरिया बालम, और भी गीत गाए थे। इसे क्या बोलते हैं? राजस्थान की मरु कोकिला बोलते हैं, राजस्थान की मरु कोकिला बोलते हैं, राजस्थान की मरु कोकिला, ठीक है। राजस्थान की मरु कोकिला के अल्लाह जिलाही बाई को बोलते हैं। इसके अलावा मोस्ट इम्पोर्टेंट इनको पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है, ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ बयासी में पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है, ठीक है, ध्यान रखिएगा पद्मश्री से सम्मानित एकमात्र लोक गायकी कौन है? कौन है? अल्लाह जिलाही बाई। कब किया था? उन्नीस सौ बयासी में किया था। इंपॉर्टेंट है तो याद रखिएगा, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं मांगी बाई के बारे में। मांगी बाई, ठीक है, मांगी बाई के बारे में, मांगी बाई का कौन थी? केसरिया बालम गाने वाली। सर्वप्रथम किसने गाया था? मांगी बाई ने केसरिया बालम मांड राग में, ठीक है, किसमें? मांड राग में, ठीक है। आगे बात करें, इनका जन्म कब कहाँ हुआ था? प्रतापगढ़ में हुआ था, ठीक है। इसके अलावा बात करें राजस्थान की दूसरी अल्लाह जिलाही बाई कौन सी है? राजस्थान, इनको राजस्थान की दूसरी अल्लाह जिलाही बाई बोलते हैं, अल्लाह जिलाही बाई बोलते हैं। जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट बनते हैं क्वेश्चन उनके बारे में, जो राजस्थान की लोक गायन शैलियाँ हैं उसके बारे में इस वीडियो में हमने डिस्कस कर लिया है। अगर किसी भी प्रकार का आपको इन क्वेश्चंस, किसी भी क्वेश्चंस को लेकर डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलें। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को दोस्तों का शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।
To change your.